खेलू फ्रेंज्ट्स कैसे हैं आप स्वागत है आपका एछास हमारी चैनल पर सु फ्रेंज्ट्स आज की रसपी है पोटेटो वेज रोल बनाना पोटेटो वेज रोल बनाना बहुत आसान है लेकिन इससे पहले हम ये कहना चाहेंगे अगर आप इस चानल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चानल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद So friends, स्टार्ट करते हैं आज की रासिपी यह दिखी, आलू उबाल के, हम इसे मैश करके, कुटी मिर्ची, धन्या, हारी पत्ती और हारी मिर्च नमक डालके, इसे अच्छी से फ्राई करके त्याद कर लिए हैं अब हम इसके जैसे टिक्की बनाते हैं, राउशिप में हल्का सा पाने लगा लिया हाथी और इस तरह से ब्राई करते हैं, फिर इसे तवे पर गरम करके तेर अच्छी से शेक लिए जैसे हम लोग टिक्की बनाते हैं जब तक ये टिक्या आलू की इधर पक्रिया इच्छी से तब तक हम इसे जो चट्मिया अबलबल की चात्रे इसके साथ वो बता देते हैं आपको ये चट्मी हमने बनाई है जो आपकी कली होती है उसमें चीनी और हलका से नमक मिलाके इसे मिक्सी में पीस किला है तो ये हमारी खटी मिठी चट्मी तेयार हो चुकी है आगर आपके पास पीसमी कली नहीं है तो आप क्या करिए इमली है पक्की वाली उसको भीगो के छान लीजे या जो आपके पास खटाएगा आप जो पॉडर है उसमें मिक्स कर लीजे गाढ़ा पेस्ट करिए और उसमे दुराआ कि आपके मिठा पसंद हो ज्यादा पसंद हो तो दो चमच अपने हिसाब सिया सकते ही तो ये आपके मिठी चट्री कर्वी चट्नी इसमें मैंने हरी मिर्ची धन्या पुदीना और जरासी अड्रग थोड़ा सा पानी बिला के इसे मिर्ची में पीस लिया है तो ये हरी चट्नी भी तेयार है और इधर टिक्ली को हम पिल्कुल धीमी आईच पे सुनहला होने तब फ्राइ करना है जैसे कि आप द दोनों तरब से अठी से जब सुनहला हो जाएगा तब हम गैस ओफ कर देंगे दोस्तों आप वेच्छों चाहे मैडे के बनाईए चाहे गेहु के आटी का आटा गूदते समय आप इसमें हलका सा नमक डाल दीजेगा और हलका सा तेल तो इससे रोटिया मुलायम भी बनेंग आपकी और आप इसे अपनी हिसाब से लोई जितना बड़ा आपका तबाह हो उसे साब से लोई ले सकते हैं और पत्ली सी रोटी बे लिए लिए यह दिखी फ्रेंड्स हमने इस रोटी को बहुत अच्छी से खुब बड़ी सी बेल लिया है और तावा गरम हो चुका है सो अब हम इसमें अच्छी से कला की सिर्क लिए और इधर दिखी रोस्तों यह टिक्की में बहुत अच्छी से गोडल गाउन हो चुकी है इसी जब दो चुकी है इसी रोटी की टेरे ही इसी बिलकु तरफ से अच्छी से से खुब लिए है तर रिस्पी तेल दादे ना है इस अच्छी की तरे जासे में रुप राखा मनाते है रोल खर्प से अच्छी से बिलका को अच्छी से लिए दगाँ है कि आसे तरफ देगा कर दीजेगा इदी की फ्रैंस पख गई है आम इसी हल्का सब फुश कर दिए असे रेकिए इस पर रख लिया है रोटी में और इसको चिंटे से हल्का सब गढ़ लेजेए तक ये भागें नहीं, उतना करें, और इस आले को अच्छी तरह सब पिलादे जाएं, तब आप इस पे एक तरह के चट्नी डाल देजें, इसके बाद यहारी चट्नी, अच्छी से डाल देजें, इसके बाद यहारी चट्नी, इसके बाद आप प्याज डाल देजे, आप बंधा भी डाल सकते हैं, गाजर भी कर्सके डाल सकते हैं, आपके पास जो सबजे आप लबल हो घर पे, वो अच्छी से समें डाल सकते हैं, और डालने के बाद इससे आप रोल करते चलिए, इस तरह से पकड़ने चलिए, हलका से बच्चों को बहुत पसंद आता है यह पोटेटो वेज रोल हो या डाल का वेज रोल हो आप कोई भी कवाब पर अठा डाल का बिनाए या इसका तो इसी बच्चों को मार्किट जासा दिखाने के लिए ऐसे हलका सा पेपर में रोल कर दीजे तो इसको और अच्छा लगने करता है इस तरह से अब इसे हलका सफूर्ट कर दीजी और इसके बाद आप हलके से इसे मोर्टे जाई अंदर तो यह रिकुल बच्चों को मार्किट की तरह अच्छा सब इस तरह सी रोल होने के बाद आपका फूलेगा भी नहीं और बच्चों को खाने में भी अच्छा लगेगा इसी तरह के लेटिस्ट वीडियो आप देखते रहे और इस चानल को लाइक करना सब्सक्राइब करना शेयर करना बिलकुल मत भूलेगा फेस्बुक पे हमारा पेज है एहसास हमारे इसे ज़रूर लाइक करनेगा थैंको फ्ट्स है है करते हैं प्रक्षरन के लाइब करने सब्सक्राइब करने वे नग्चे रेखते बादये है?"